हेलो वीवर्स आज मैं आप लोगों को बताऊंगी बहुत ही ब्यूटीफुल सा short top कैसे बनाते हैं, वो भी आपके पास जो पुरानी कुर्ती हो उससे। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ले लेना है आपका जो टॉप का लेंथ होगा वो ले लेना है आपको, जितना भी आप रखना चाहें। मैं यहाँ पे छब्बीस इंच का ले रही हूँ लेंथ, यहाँ पे जो कि नीचे मोड़ करके एग्जैक्ट पच्चीस इंच पर आएगा ये, ठीक है। तो इस तरीके से हम छब्बीस इंच पर इस तरीके से इसे कट कर लेंगे। ओके, अब आप देखिए, अब आपको इसे हाफ फोल्ड इस तरीके से कर लेना है कुर्ती को। और हाफ फोल्ड करने के बाद आपको उसका जो कॉर्नर एरिया है, कॉर्नर एरिया पे आपको इस तरीके से राउंड शेप लगाना है, ठीक है। इस तरीके से राउंड शेप लगाने से ये होगा कि कॉर्नर एरिया पे स्क्वायर शेप का नहीं दिखेगा और बहुत ही फिनिशिंग के साथ राउंड शेप बनेगा इसमें, ठीक है। तो इस तरीके से आपको करना है। और आपको स्लीव्स का लेंथ आप जितना भी चाहें, जितना भी आपका है उतना आप रख सकते हैं। मैं यहाँ पे ट्वेल्व इंच का लेंथ रखना चाहती थी, इसलिए मैंने इसे कट कर दिया, ठीक है। और अगर आपके कुर्ती में लॉन्ग स्लीव्स है तो उसे लॉन्ग स्लीव्स ही रहने दें, आप जैसे ही पसंद करें उस तरीके से रख सकते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे दूसरा स्लीव्स भी ट्वेल्व इंचेस का रख रही हूँ, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो कुर्ती का जो नीचे वाला पोर्शन था उसको आपको इस तरीके से लेना है और इसे दोनों को, दोनों पार्ट्स को ले लेना है और इसे हाफ फोल्ड और इस तरीके से और हाफ फोल्ड इस तरीके से कर लेना है स्क्वायर शेप में, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आपको जिस तरीके से अम्ब्रेला सूट वगैरह का कटिंग होता है उसी तरीके से इसको भी आपको कट करना है। तो सात इंच का हम यहाँ पर ले रहे हैं इसका लेंथ, तो इस तरीके से सात इंच पर आपको इस तरीके से कर लेना है, ठीक है। अब आपको देखिए यहाँ पे अब इसे हम कट कर लेंगे, ठीक है, जिससे ये फिनिशिंग के साथ आपको इसे कट करना है। अब आप देखिए कि इसमें का जो अम्ब्रेला टाइप का बनाने वाले हैं हम इसे, तो इसमें हाफ फोल्ड थोड़ा सा ऊपर इसे हम कर लेंगे, दो इंच ऊपर इस तरीके से, ठीक है। और इसे फिर से फोल्ड कर लेंगे और दो इंच का आपको यहाँ पे इस तरीके से मार्किंग करना है सेंटर से। इस तरीके से करने से ये होगा कि ये अप एंड डाउन पैटर्न में ये बनेगा, इसमें का जो डिज़ाइन बनेगा वो अप एंड डाउन पैटर्न बनेगा। और दो इंच का आपको इस तरीके से राउंड शेप लगा लेना है। आप इसे कम भी रख सकती हैं, ठीक है, दो, बट ये परफेक्ट साइज़ होगा। तो इस तरीके से देखिए ये अप एंड डाउन पैटर्न में ये बनने वाला है। एक साइड ज़्यादा बड़ा होगा और एक साइड छोटा होगा। अब छोटा वाला हिस्से को हम अपर साइड में रखेंगे और जो बड़ा वाला हिस्सा है उसे नीचे साइड में हम रखेंगे, ठीक है। अब हम इसे क्या करेंगे, इसे कि दोनों पॉइंट पे हम इसे छोटे-छोटे नॉच कट लगा लेंगे, ठीक है, ताकि हमें पता चले, ठीक है।
अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि स्लीव्स है तो स्लीव्स में आपको इस तरीके से रखना है, शोल्डर के पास आपको रखना है, जो छोटा पोर्शन है उसे शोल्डर के पास रखना है, जो बड़ा वाला जो पोर्शन है उसे आपको नीचे रखना है, ठीक है। और इस तरीके से राउंड शेप लगा लेना है, जितना भी होल का वो हो उसने उतना आपको रख लेना है, ठीक है। और इसे इस तरीके से आपको राउंड शेप में इसे कट कर लेना है, ठीक है। अब हम जो इसमें का जो कटिंग वाला जो फैब्रिक है उसे दूसरे स्लीव्स पर भी इस तरीके से रखेंगे, जो ठीक शोल्डर के जस्ट बगल में ही आपको रखना है, ठीक है। इस तरीके से रख करके मार्क कर लेना है और मार्क करने के बाद उसे आपको कट कर लेना है, ठीक है। अब आप यहाँ पे देखिए, अब हम यहाँ पे जब इसे स्टिच करते नहीं बनेगा, इसलिए हम यहाँ पे जो मेन जॉइंट हुआ है, मेन जो सिलाई हुआ है उसको हम यहाँ पे रिमूव कर रहे हैं, ठीक है। बिकॉज़ अगर ये रहेगा तो इसमें का जो डिज़ाइन बनाते नहीं बनेगा स्लीव्स में, तो इसलिए हम यहाँ पे साइड का जो फिटिंग का जो सिलाई था उसे हम यहाँ पे निकाल लेंगे। अब आप यहाँ पे देखिए जो स्लीव्स है उसको हमने उल्टा रख लिया है, जो कुर्ती कुर्ती थी उसे उल्टा रख लिया है और जो हमने डिज़ाइन बनाया था राउंड वाला उसको भी हम यहाँ पर उल्टा ही रखेंगे, ठीक है, सीधा नहीं रखेंगे, दोनों को उल्टा रखेंगे। और जो छोटा वाला पोर्शन था उसे शोल्डर साइड में रखना है और जो बड़ा वाला पोर्शन है उसे नीचे साइड रखना है और आपको उसके चारों तरफ इसे सिलाई लगा लेनी है, ठीक है। यहाँ पे अच्छे से फिनिशिंग के साथ इसमें आपको सिलाई लगानी लगा लेनी है। अगर आपको ये वीडियो समझ में नहीं आता तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कि इसमें क्या क्या हुआ, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो। और यहाँ पे राउंड शेप में छोटा छोटा आपको नॉचेस लगा लेना है। हम नॉचेस इसलिए लगाते हैं ताकि वो अच्छे से पलट जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको छोटे छोटे नॉचेस लगा लेने हैं। अब जो हमारा जो frill है, ठीक है, उसको आपको उसके सेंटर में आपको एक बार और सिलाई लगा लेनी है ताकि इसमें फोल्ड करते वक्त कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और ये जो खींचा खींचा टाइप का दिखता है वो नहीं दिखेगा, तो इसलिए आप इसमें करना है आपको कि इसके बीच में भी आपको सिलाई लगा लेनी है, ठीक है। इससे अच्छे से ये फोल्ड होता है। तो इस तरीके से हमने सिलाई लगा ली है। अब हम उसमें का जो frill है उसे सीधा रख कर लेंगे ऊपर की तरफ, और ऊपर की तरफ करने के बाद आपको उसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। देखिए आप, आपको फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेनी है। देखिए स्लीव्स में जो frill का जो डिज़ाइन था वो बन गया है और उसके नीचे पोर्शन में जो बाट मोड़ते हैं बोलते हैं, जो छोटा-छोटा आपको उस तरीके से मोड़ लेना है ताकि उसमें का जो रेशा वगैरह है वो ना निकले और फिनिशिंग के साथ हमारा टॉप रेडी हो। उसके लिए आपको इसके नीचे नीचे आपको सिलाई लगा लेनी है। देखिए आप इस तरीके से, देखिए frill कितने अच्छे तरीके से बन गया है इसमें। और देखिए अब यहाँ पे जो हमने स्लीव्स जो की जो कटिंग की थी, स्लीव्स जो बना था उसमें का आपको उसमें भी सिलाई लगा लेनी है। जो बाट मोड़ते हैं उस तरीके से आपको बाट मोड़ लेना है इसमें।
और इस तरीके से देखिए स्लीव्स ही हमने फिनिशिंग के साथ बना ली है। अब यहाँ पे देखिए जो शोल्डर के पास जो frill है वो नीचे गिर रहा था, ठीक है, जो कि अच्छा नहीं लग रहा था, इस वजह से मैंने उसमें का जो frill है उसमें उसको शोल्डर के साथ ही एक बार एक सिलाई करके इसमें अटैच कर दिया है। इससे ये होगा कि जो frill है वो परफेक्टली अच्छे से दिखाई देगा। तो इसलिए मैंने यहाँ पे जो स्लीव्स का जो frill था उसको शोल्डर के साथ एक बार अटैच कर लिया है। ये ऑप्शनल है, आप करना करना चाहते हैं तो कर भी सकते हैं, नहीं करना चाहे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमने स्लीव्स में लगा लिया है frill. और अब हमें क्या करना है कि हमें अब साइड फिटिंग करनी है, जो टॉप का जो साइड फिटिंग है उसे करना है। आपको जितना भी आपका चेस्ट है और वेस्ट का मार्किंग है उसे आप मार्क कर लें और मार्क करने के बाद इसमें आप साइड सिलाई लगा लें, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप, आपको सिलाई लगा लेनी है। यहाँ पे जितना भी फिटिंग का साइज़ है उसमें आप एक इंच लूजिंग या डेढ़ इंच का आप लूजिंग दे करके इसमें फिटिंग लगाएं, क्योंकि short top में पहनते वक्त थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, तो इसलिए लूज़ रहता है तो वो कंफर्ट होता है, तो आप इसमें लूज़ लूज़ फिटिंग ही करें, ठीक है। तो और इसे फिनिशिंग के लिए एक बार और सिलाई लगा लें ताकि इसमें पक्की सिलाई हो जाए, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि जो टॉप का जो नीचे वाला पोर्शन है, जो नीचे का जो एरिया है उसको भी आपको इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। देखिए आप, इसके नीचे में आपको फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेनी है। देखिए हमारा टॉप रेडी हो चुका है, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। आपको इसमें नहीं बट आप बनाएंगे इसे तो बहुत ही सुंदर लगेगा ये, और ये सीरियसली बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसमें का जो डिज़ाइन है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना अच्छा लगेगा। And thank you so much for watching this video and please subscribe to my channel and thank you so much for watching this video.